आज मैं इस विडियो में एक प्रेरक प्रसंग बताने जा रहा हूँ कहने कुछ इस प्रकार है एक आस्रम में गुरू अपने कुछ सिस्सों के साथ रहते थे गुरू सभी को सास्त्रों का ज्यान दे रहे थे एक दिन एक सिस्स ने गुरू से कहा मुझे ऐसा उपाय बताईए जिसकी मदद से हर समस्या हल हो सकती हूँ गुरू बहुत विद्वान थे उन्होंने कहा मैं एक तरीका बता दूँगा जिससे तुम्हारी सारी समस्याइन दूर की जा सकती है लेकिन पहले तुम मेरी बकरी को खूटे से बांदो गुरू ने अपनी बकरी की रस्सी सिस्स के हाथ में पकड़ा दी बकरी किसी से भी आसानी से काबू में नहीं आती थी सिस्सने जैसे ही बकरी को खूटे से बांदने लगा वह उच्छल कूट करने लगी बहुत कोशिस करने के बाद भी बकरी काबू में नहीं आ रही थी सिस्सा ने कुछ देर सोचा कि इसे काबू में कैसी किया जाए सोचने के बाद उसने बकरी को पकड़ा और उसके पैर रसी से बांद दिया गुरू ये सब देख रहे थे सिस्सा की पुद्धिमानी देखकर गुरू प्रशन्न हो गे गुरू ने सिस्सा से कहा ठीक इसी तरह किसी भी समस्सा की जड़ को पकड़ लेने से बड़ी से बड़ी समस्साएं बहुत ही आसानी से हल हो सकती है एही सफलता का मुल मंत्र है तो moral of the story क्या है समस्सा कैसी भी हो हमें सबसे पहले उसकी वजह को खोजना चाहिए तभी उसे हल क्या जा सकता है धन्यवाद